मैं भगवान की सोगन दिखा कर कह सकता हूँ कि अर्जुन जैसा कुशल धनुरधारी और कोई नहीं ये सत्य नहीं है शमा करें गुरुजे आप अंजाने में यिश्वर की जूटी सोगन ले रहे हैं मुझे अपना कौशल दिखाने का एक अफसर दिया जाए हाँ जे तेरे शक्ती मामा को लगता है कि जीता जागता पासा तो भगवान ने तुहारे लिए प्रेका है आपके संकेट समझ गये मामा श्री तुम्हें अर्जुन से बड़ा धनुरदारी होने का गुमान है पहले ये तो बताओ तुम हो कौन मौन के हो गए सुथ पुत्र एक दास पुत्र और राज कुमारों का सामने यह अन्याए है यह मेरा मित्र है राजा सर जुका के नहीं सर उठा के जीते है आसमान से चट गए बादल धर्ती पूरी बाण बरी अर्जुन जी ने देखा मंजर फिर से युद में चान बरी तो भाईयों में बढ़ कई बात आजमा रहे दो दो हात कौन है सबसे शक्ती शाली बाणों ने फिर उडान बरी शस्त्र वित्या में अंग राज की शक्ती का आभास हुआ सोत पोत्र थे कह रहे जिसको शत्रिय का एहसास हुआ एक बराबर दोनों खोशित कर दिये गए थे बलको माक के रण में ऐसे नड़े है योधा जैसे द्रिश्य खास हुआ गिश्म पितामा आगे बढ़ कर हस्ति नगोई की बात करें त्रित राश्र की चगा योदिश्टिर को खोशित समराट करें दुरियोधन से सैन हुआ ना कैसे फिर से चिना सिमासन आग लगा दूची चाता है फिर तो मैं ही करूँ अशासन दुरियोधन लेना है बदला मन में ऐसे ठान रखी थी धर्मराज की दुरबलता मामा शकुनी ने जान रखी थी पासों का शुरू खेल हुआ हर दावथा ऐसा फेल हुआ फेर रन बूमी तक बात जब उची राजनीति का केल हुआ कोरव पांडव आमने सामने कुरुक शेत्र मैदान में अरजुन जी ने कहा है बंवन नहीं ले सकता यह जान में शिरी कृष्ण सिखाए पार्त को जरा सब जो कहने के अर्थ को यह जानने ले रहे आप करो बस अदा यह अपने फर्ज को क्यों नहीं लाज़ लगे मेरे बाड़ों के निशाने पर अपने ही सखे संपन्दी हो तो फिर मैं बाड़ कैसे चला सकता हूँ मेरे पांचों पुत्रों का जीवन तुम्हारे हाथ हों ले है तुमने तो मुझे त्यात कर अपनी जोली खाली करते थी हात परक्षा जोली अधियार हो अपने अधियारों के लिए लड़ना परमाये तुम्हारी जोली खाली नहीं लगों का ल्याय और धर्न के लिए युद्ध करना हिंसा साँ चलो मांगों जो चाहिए वीरता करन लड़े जब रण भूवी में बार्त का चलना पाया जोर एक तरफ था मित्रवचन और एक तरफ अर्जुन का शोर सुर्पुत्र की ताकत को ना पार्त अभी तक जान सके बल पर दर्शन करे बराबर करन बात का ध्यान रखे प्राड ने लुंगा वचन दिया है पुत्र बचेंगे जिन्दा पांच आपने बेशक प्यार दियाना पुत्र को आने दूना आँच मांगनों जो मैं वो दे दूँ और जुन को ना कुछ होने दून माता का भी वचन निवाओं पुत्र बचे तभी आपके पांच पुत्र बने रहेंगे कर दो कर दो कर दो